अस्सलामुअलैकुम। मेरी एक व्यूअर शहनाज बेगम से फरमाइश है कि मैं कोफ्तों का सालन बनाऊँ। तो आज की रेसिपी है कोफ्तों का सालन। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी है। चलिए इस सालन को Bangalore style में बनाना शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह कहते हुए। तो सबसे पहले सालन के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो मीडियम प्याज, इसमें एक हिस्सा निकाल लूँगी और इन तीनों को और एक थोड़ा सा हरा धनिया को हम ग्राइंड कर लेंगे। और दूसरी तरफ मैंने लिया है यहाँ पर थ्री मीडियम साइज़ टमाटर, इसे भी हम अच्छे से पीस लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक लिया है पतीला और इसी के अंदर शामिल करेंगे पाँच चाय के चम्मच तेल। और तेल जैसे ही गर्म होता है इसके अंदर शामिल करेंगे जो एक हिस्सा प्याज मैंने निकाला था उसे स्लाइस कर कर इसके अंदर शामिल करेंगे। और इसी के अंदर शामिल करेंगे एक इंच दालचीनी, दो लौंग और एक इलायची। और प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। प्याज थोड़ी सी ब्राउन हो चुकी है। अभी हम शामिल करेंगे पिसे हुए मसाले। दो चाय की चम्मच अदरक और दो चाय की चम्मच लहसुन पेस्ट और जो मैंने हरा धनिया और प्याज दिखाया था उसे मैंने अच्छे से ग्राइंड कर कर इसके अंदर शामिल किया है। इसे इसकी कच्ची स्मेल जाने तक हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसके अंदर शामिल करेंगे आधा चाय की चम्मच हल्दी, दो चाय की चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चाय की चम्मच धनिया पाउडर, आधा चाय की चम्मच गरम मसाला और सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर रखते हुए इसे पाँच मिनट तक अच्छे से भून लें। ये पाँच मिनट के बाद आपको बता रही हूँ, मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे पिसा हुआ नारियल। चार टेबल स्पून जितना पिसा हुआ नारियल इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। और टमाटर, तीन मीडियम साइज़ टमाटर हमने शामिल किया है। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सालन को आराम से पाँच से छः जन खा सकते हैं। टमाटर और नारियल को एक दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे और इसके अंदर शामिल करेंगे पानी। ये देखिए, इस कंसिस्टेंसी में मैंने सालन को रखा है। अब इसे पकने के लिए रखेंगे। थोड़ा सा बॉईल होने आ जाए तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे दही। वन फोर्थ कप दही मैंने इसके अंदर शामिल किया है और इसी के अंदर शामिल करेंगे नमक हस्ब ज़ायका और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढककर पकने के लिए रख देंगे। जब तक ये पकता है हम हमारे कोफ्ते तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है आधा के जी खीमा और इसी के अंदर शामिल करेंगे नमक हस्ब ज़ायका, हल्दी आधा चाय की चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चाय की चम्मच, आधा चाय की चम्मच काली मिर्च पाउडर धनिया दो चाय की चम्मच धनिया पाउडर और आधा चाय की चम्मच गरम मसाला। कटी हुई हरी मिर्च दो मैंने काट कर लिए हैं। प्याज एक मीडियम साइज़, कटा हुआ हरा धनिया एक मुट्ठी भरकर और भुने चने का पाउडर है, इसे Bangalore में फुटाने कहते हैं। इसे मैंने चार टेबल स्पून लेकर पीसा था। तीन टेबल स्पून जितना पिसा हुआ नारियल इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। एक टेबल स्पून भरकर लहसुन का पेस्ट और एक टेबल स्पून भरकर अदरक का पेस्ट। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट तक मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें और अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में लेकर इसे मिक्सर जार में डालकर आपको इसे ग्राइंड करना होगा। ये देखिए मैंने काफ़ी सारा ग्राइंड कर लिया है। इस तरीके से स्मूथ आपको करना है कोफ्ते का बैटर और ये मैं ग्राइंड करने वाली हूँ। ये जो मैंने मिक्स करके रखा था, इसे हम जार में डालेंगे और थोड़ा सा इसे घुमा लेंगे तो बैटर बन जाता है। और यहाँ पर हमने कोफ्ते तैयार कर लिए हैं। आपको जितनी क्वांटिटी में कोफ्ते बनाने हैं, उतनी क्वांटिटी उठा लें और इसे अच्छे से गोल शेप दे दें। यहाँ पर हमारा सालन अच्छे से पक रहा है और तेल भी ऊपर से आ चुका है। अभी हम इसके अंदर शामिल करेंगे हमारे बनाए हुए कोफ्ते। आधा केजी के खीमे में आराम से 18 से 20 कोफ्ते बन जाते हैं मीडियम साइज़ के। और अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे हरी मिर्च, इसे मैंने स्लिट नहीं किया है। चार से पाँच हरी मिर्च शामिल करें और थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से शामिल कर लें और इसे ढककर पकाएँ। और ये मैं आपको 20 मिनट के बाद बता रही हूँ, माशाअल्लाह कोफ्तों का सालन अच्छे से पक रहा है। तेल भी ऊपर से आ चुके हैं, कोफ्ते भी हमारे अच्छे से गले हुए हैं और ये देखिए एक भी क्रैक नहीं है। बहुत ही मज़ेदार कोफ्ते बने थे। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। मज़ेदार कोफ्ते बनकर तैयार होते हैं। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ, खुश्की के साथ एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्त अहबाब के साथ मेरी रेसिपी को शेयर करें और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मुझे आगे बढ़ने में मदद करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।